हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका ACHIEVERS_TUBE पे। Student, myself Prem Sagar Shukla, qualified GATE physics and IIT JAM, and I did BSc and MSc from Banaras Hindu University, and currently I am pursuing PhD in physics from IIT Roorkee. Students, अगर आप इस बार class 10th में गए हैं और आप बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो स्टूडेंट ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैंने आपका साइंस पोर्शन के लिए जो PHYSICS पार्ट है वीडियो की सीरीज बनाना स्टार्ट किया है। तो स्टूडेंट ये पहला लेक्चर है मेरा जो कि मैंने light, reflection and refraction chapter से स्टार्ट किया है। तो स्टूडेंट इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि reflection of light क्या है और spherical mirrors, अ, किस टाइप के मिरर्स हो सकते हैं आपके, जैसे कि आपका concave mirror या convex mirror, और स्टूडेंट फिर उसके उससे image formation किस तरीके से होती है, तो इसमें आप कॉन्वेक्स और concave mirror से कैसे image formation होगी इसमें हम देखेंगे। और representation of image form by spherical mirrors, representation भी देखेंगे कि हम अगर पोजीशन को चेंज करते हैं तो मिरर्स के साइज में कैसे वेरिएशन होता है। और स्टूडेंट हम देखेंगे usage of convex and concave mirrors, तो इसमें हम स्टूडेंट यूज भी देखेंगे कि convex mirror है और concave mirror है तो उनका यूज कहाँ कहाँ पे हो सकता है। तो स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं reflection of light. तो स्टूडेंट reflection of light में मैं आपको बता दूं कि अगर ये कोई मिरर है तो स्टूडेंट्स रिफ्लेक्शन तभी पॉसिबल है जबकि हम उसकी एक सरफेस को, मिरर की एक सरफेस को पॉलिश कर दें, क्योंकि इससे लाइट इंटर होगी तो पास नहीं हो पाएगी और वो इस उसी रीजन में रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो ये स्टूडेंट रीजन फर्स्ट है और अगर ये रीजन सेकंड है तो अगर स्टूडेंट यहाँ पे हम पॉलिश ना करें और लाइट अगर हम इंसिडेंट लाइट करें तो लाइट इसको इस मिरर को पार करके इधर आएगी, तो ये स्टूडेंट रिफ्रैक्शन हो जाएगा। तो स्टूडेंट मैं आपको डिफरेंस थोड़ा बता दे रहा हूँ, लेकिन रिफ्रैक्शन के लिए मैं अलग से एक लेक्चर बनाऊंगा जिसमें आप रिफ्रैक्शन को पूरी तरीके से अच्छे से कॉन्सेप्ट के साथ स्टडी करने वाले हैं। तो स्टूडेंट अभी आप रिफ्लेक्शन को समझें। तो स्टूडेंट ये एक ही रीजन में होगा, ये, ये एक ही मीडियम है, उसी साइड में आपका ये इंसिडेंट रे आई और इससे रिफ्लेक्ट होके स्टूडेंट रिफ्लेक्ट होके ये रिफ्लेक्टेड रे इस साइड में निकल गई। स्टूडेंट ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये है student angle of reflection, angle of incident, angle of reflection, ये दोनों बराबर होते हैं। और ये स्टूडेंट नॉर्मल, और ये देखिए मिरर पे एक पॉइंट है, तो यहाँ पे समझ सकते हैं स्टूडेंट जब जहाँ पे रिफ्लेक्शन होता है वहाँ पे दो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, वो याद रखें। The angle of incidence is equal to the angle of reflection. आपने अभी देखा जो आई इक्वल्स टू आर था, तो वही था students angle of incidence I और equals to angle of reflection. तो आई क्या था स्टूडेंट्स, आर के बराबर था, ये आई जो कि आर के बराबर था। और स्टूडेंट अब देखते हैं दूसरा point, the incident ray, the, the incident ray, the normal to the mirror and the point of incidence.
and the reflected ray all lie in the same plane. दूसरे पॉइंट को भी आप समझ सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप कि जो इंसिडेंट रे है और इस पे जो नॉर्मल जिस पॉइंट पे और इसमें जो रिफ्लेक्टेड रे है वो एक पॉइंट पे है और एक ही प्लेन में है स्टूडेंट्स। तो आपको रिफ्लेक्शन समझ में आ गया होगा कि रिफ्लेक्शन में हमें किन किन पॉइंट्स का ध्यान रखना है स्टूडेंट। एक तो क्या होना चाहिए, इंसिडेंट जो एंगल है नॉर्मल से, स्टूडेंट इस एक बात का ध्यान रखें जो एंगल हम मेजर करते हैं वो नॉर्मल से करते हैं। तो स्टूडेंट ये एंगल आई है और फिर इस नॉर्मल से इधर मेजर करेंगे तो ये एंगल आर है जो कि रिफ्लेक्टेड एंगल है। तो हमने क्या देखा, I is equal to R. तो स्टूडेंट आप ये इस बात का बहुत ही ध्यान रखें और इसका नोट्स अच्छे से बना लें आई इक्वल टू आर। तो स्टूडेंट इस तरीके से हमने देखा कि रिफ्लेक्शन में दो पॉइंट इंपॉर्टेंट थे कि the angle of incidence is equal to the angle of reflection, और जो इंसिडेंट रे है और जो नॉर्मल टू द मिरर है और जो रिफ्लेक्टेड रे है वो एक पॉइंट पे और ए, एक ही प्लेन में लाई कर रहे हैं। स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं spherical mirrors. स्टूडेंट मिरर्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है concave mirror और एक होता है convex mirror. The reflecting surface of a spherical mirror may be curved inward और आउटवर्ड। तो स्टूडेंट अगर इनवर्ड या आउटवर्ड जिस तरीके से होगा उस तरीके से मिरर दो तरीके के होते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये है नॉन रिफ्लेक्टिंग सरफेस। पहले तो स्टूडेंट आपको पता है कि उसको पॉलिश करना जरूरी है, एक ही सरफेस रिफ्लेक्टिंग होने वाला है, तो ये सरफेस रिफ्लेक्टिंग है आपका इधर, और इसमें ये सरफेस रिफ्लेक्टिंग है, तो इस पर पॉलिश है अंदर की साइड में, और इस पर ये देखिए बाहर की साइड में पॉलिश किया गया है। तो स्टूडेंट जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस में है वो इनवर्ड है और इसमें क्या है स्टूडेंट आउटवर्ड है। तो इस तरीके से जो मिरर है वो दो तरीके के हैं, concave और convex mirror. और स्टूडेंट इसमें मैं एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ कि पोल क्या है। स्टूडेंट इसका ध्यान रखें क्योंकि जो भी मेजरमेंट हम करते हैं, जो भी ऑब्जेक्ट को रखते हैं या जो image formation हमारी होती है उसके डिस्टेंस को हम पोल से मेजर करते हैं। तो स्टूडेंट इसकी डिफिनीशन भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसको नोट कर लें, ये आपको हेल्प करने वाली है। और आपको the centre of the reflecting surface of a spherical mirror, ये क्या है, the centre of reflecting surface है जो मिरर का है। It's lies on the surface of the mirror represented by P, और ये सरफेस पे लाई करती है स्टूडेंट। इसका भी बात, इस बात का भी आप ध्यान रखें कि ये सरफेस पे लाई करेगी, आपका ये सरफेस पे लाई करने वाली है, जैसे कि स्टूडेंट यहाँ पे इस कर्व सरफेस का जो सेंटर है स्टूडेंट यहाँ कहीं होने वाला है, और इस सरफेस पे लाई करने वाली एक पॉइंट, और इसको किससे डिनोट करते हैं स्टूडेंट्स, पी से। और इस सरफेस पे का जो स्टूडेंट सेंटर पॉइंट होगा ये नियर अबाउट यहाँ होने वाला है, इसको डिनोट करेंगे पी से, और ये क्या होगा स्टूडेंट्स, पोल। तो हमने समझा कि concave और convex mirror का जो डिवीजन है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस किस साइड है, इससे हुआ कि concave mirror है कि convex mirror है। अगर इनवर्ड है रिफ्लेक्टिंग सरफेस तो concave mirror होगा, अगर आउटवर्ड है रिफ्लेक्टिंग सरफेस तो convex mirror होगा। concave convex mirror देखने के बाद हमने समझा कि दोनों पे पोल, पोल कैसे हम डिसाइड करने वाले हैं। तो सेंटर ऑफ रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो होगा वो क्या होगा, पोल होगा, और ये लाई करेगा सरफेस पे स्टूडेंट्स, इस बात का ध्यान रखें। स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है स्टूडेंट्स ये किसी ना किसी स्पेयर का पार्ट होगा स्टूडेंट्स। तो आप समझ सकते हैं कि उसका कोई रेडियस भी होगा।
उसका कोई सेंटर भी होगा। तो ये दो चीज़ें आप समझ सकते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पे सी जो है वो क्या है, centre of curvature of the spherical mirror. तो स्फेरिकल जो मिरर है स्टूडेंट्स उसका ये पार्ट है रिफ्लेक्टिंग सरफेस, एक मिरर का पार्ट है रिफ्लेक्टिंग सरफेस, और स्टूडेंट उसका जो सेंटर है उस स्फीयर का वो सी पे है, जहाँ पे सी है। और स्टूडेंट जो सी से और पी की डिस्टेंस होगी वो आर होगी स्टूडेंट्स, वो क्या होगी, रेडियस होगी, radius of curvature of the mirror. तो स्टूडेंट्स आर को आप समझ सकते हैं कि सी और पी के बीच की डिस्टेंस होने वाली है, और ये सी जो है इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उसके स्फीयर का सेंटर है। तो आपको स्टूडेंट सी की डिफिनेशन समझ में आई होगी, और आर सी पी की डिस्टेंस क्यों है ये भी आपको समझ में आया होगा मैथमेटिकली। आपको की पॉइंट्स यहाँ पे बता दूं जिसे आपको ध्यान रखें। लेकिन जो सेंटर है स्टूडेंट्स ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस मिरर पे लाई नहीं करता, it's lies outside its reflecting surface. तो स्टूडेंट इस बात का ध्यान रखें कि जो सी पॉइंट है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस यहाँ पे है आपका, और ये लाई नहीं कर रहा है आपके मिरर पे। देख सकते हैं आप, ये आपका मिरर है और इस पे ये पॉइंट्स लाई नहीं कर रहा है। तो इस बात का बहुत ही ध्यान रखें। लेकिन एक बात का यहाँ पे और ध्यान रखना आपको कि पोल जो है वो मिरर के जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है उसका सेंटर होता है, तो वो लाई करता है आपके मिरर पे। concave में C lies in the front of it, जो सी है वो फ्रंट ऑफ फ्रंट पे है इसके, देख सकते हैं आप। और जो कॉन्वेक्स है C lies behind the mirror. तो जैसे आपका कॉन्वेक्स होगा तो मिरर ऐसा होगा और ये आपका सी इस साइड आएगा। तो इस बात को भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये बात हो रही है कि जो concave mirror है सी उसमें फ्रंट पे लाई करता है, और जो convex mirror है सी उसमें बिहाइंड द मिरर लाई करता है। इन सारी बातों का आप बहुत ही ध्यान रखें। और स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं, और हमने जैसा कि बात कहा था आपसे रेडियस ऑफ कर्वेचर जो सी और पी के बीच की डिस्टेंस थी उसे radius of curvature of the mirror कहते हैं, इस रिप्रेजेंटेड बाय आर। तो उसकी जो डिस्टेंस है उसको आर से लिखते हैं। तो डिस्टेंस पीसी क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर। अगर मान लीजिए ये ऐसी सिचुएशन है, इन दोनों को एक्सिस को अगर मिलाते हैं, मान लीजिए यहाँ पे एक convex mirror है तो सी यहाँ, मान लीजिए पोल यहाँ होगा तो सी यहाँ होगा, जो कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे लाई नहीं करेगा। तो इसमें जो ये डायरेक्शन होगी इसको कहते हैं हम प्रिंसिपल एक्सिस। इसकी डिफिनीशन भी, इस पॉइंट्स को भी याद रखें कि प्रिंसिपल एक्सिस किसे कहते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पे मैं आपको हर डिफिनीशन बता रहा हूँ जो इस, जो कि पॉइंट्स, अ, मिरर्स में यूज होने वाले हैं। बहुत ही ध्यान से इन बातों को सुने, जिससे आपको पोल क्या होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, और आपका प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है, और आपका सेंटर जो कि उस स्पेयर का है उसको क्या कहते हैं, और सेंटर और पोल के बीच की डिस्टेंस क्या होती है। इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं या आपको दिमाग में होने चाहिए, क्योंकि जब क्वेश्चन, इसलिए आपको सारे पॉइंट्स की पॉइंट्स पता होने चाहिए स्टूडेंट्स। तो हमने देखा प्रिंसिपल एक्सिस किसे कहते हैं। जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो पोल पॉइंट पे और मिरर पे क्या है, नॉर्मल है। Principal axis is normal to the mirror at its pole. इस पॉइंट को ऐसे समझ सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, ये हमारा है मिरर और हमने ये नॉर्मल खींचा, तो यहाँ से आप देख सकते हैं जैसे हम टेंजेंट यहाँ पे ड्रा करते हैं तो इस पे 90 डिग्री बना रहा है। तो आप देख सकते हैं ये प्रिंसिपल एक्सिस जो है वो हमारे मिरर पे एट अ पोल नॉर्मल है, और the principal focus is represented by the letter F. Student एक और की पॉइंट यहाँ पे आ गया है प्रिंसिपल फोकस का, इस बात का बहुत ही ध्यान रखें प्रिंसिपल फोकस क्या होता है, जिस जो कि स्टूडेंट फॉर्मूले में बहुत ही यूज होने वाला है। तो the principal focus is represented by the letter F, इसको एफ से रिप्रेजेंट करने वाले हैं। The distance between the pole and the principal focus.
of a spherical mirror is called the focal length. तो स्टूडेंट किसके किसके बीच की डिस्टेंस है हमारी फोकल लेंथ, इसका ध्यान रखें, distance between the pole and principal focus जो है। तो ये स्टूडेंट्स हमारा प्रिंसिपल फोकस अगर यहाँ पे आता है, मान लीजिए ये एफ पॉइंट है, तो इसके बीच की जो डिस्टेंस होने वाली है स्टूडेंट्स वो है फोकल लेंथ। प्रिंसिपल फोकस ये एफ है और पोल और एफ के बीच जो डिस्टेंस है उसको कहते हैं हम फोकल लेंथ, और इसको रिप्रेजेंट, इसकी डिस्टेंस को हम स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं और इसके पॉइंट को हम कैपिटल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो सर आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि प्रिंसिपल फोकस क्या है और फोकल लेंथ क्या है और प्रिंसिपल एक्सिस क्या है, पोल क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है। तो इस तरीके से आप the diameter of a reflecting surface, यहाँ पे देख सकते हैं ये concave mirror है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखिए students, the diameter of the reflecting surface of spherical mirror called the aperture. तो अपर्चर क्या है स्टूडेंट, अगर ये पॉइंट एम हो तो ये डायमीटर जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है स्टूडेंट्स ये इस तरीके से, तो ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, अपर्चर। तो जो डिस्टेंस एम एन की वो क्या है स्टूडेंट्स, अपर्चर। तो आपको पता चला अपर्चर क्या होता है मिरर के केस में। तो स्टूडेंट्स इस बात का भी ध्यान रखें, हर की पॉइंट्स को ध्यान रखें, सबका अपना यूज है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन लगाने में ये पॉइंट आपको बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो इस बात का याद रखें कि relation between radius of curvature and focal length F. तो जो रेडियस ऑफ रेडियस है स्टूडेंट्स वो टू टाइम फोकल लेंथ होता है, क्योंकि आप देख सकते हैं स्टूडेंट यहीं से कि यहाँ पे सी है, आपका एफ यहाँ पे है और पी यहाँ पे है। तो आपको पता है जो रेडियस है वो यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस होने वाली है, पोल से सेंटर की डिस्टेंस होने वाली है। तो ये मान लीजिए आर है स्टूडेंट, और ये जो डिस्टेंस है ये कितनी है, एफ है, स्मॉल एफ है। तो आप देख सकते हैं कि ये मिड पॉइंट है इसका, जैसे कि ये भी एफ होगा तो आर इक्वल्स टू क्या होगा स्टूडेंट, टू एफ। तो इस बात का ध्यान रखें जो हमारा रिलेशन है रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल लेंथ में होता है R, radius of curvature is equals to two times focal length. और स्टूडेंट ये देखते हैं principal focus of a spherical mirror lies midway between the pole and centre of curvature. Student वही बात मैंने जो कही कि ये मिड पॉइंट है, जो फोकस एफ है वो मिड पॉइंट है सेंटर और पोल के बीच में। स्टूडेंट्स अब हमें इमेज फॉर्मेशन देखनी है। तो image formation by a concave mirror for different position of the object. Object को हम मिरर से कितनी कितनी दूरी पे कहाँ कहाँ रखेंगे तो हमें कैसे कैसे पोजीशन मिलने वाली है, हम इसको देखने वाले हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स मान लीजिए ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी है, फिर ये आपका सेंटर है, और फिर ये आपका फोकस है, फिर ये आपका पोल है मिरर। तो इस तरीके से हम डिस्टेंस को इसी के बीच में यहाँ से लेके यहाँ तक बैरी करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि स्टूडेंट डायग्राम एनसीईआरटी से मैंने लिया है ये समझाने के लिए कि आप बहुत अच्छे से मिरर और रेज को देख सकें। तो स्टूडेंट अगर कोई भी ऑब्जेक्ट हम लेंगे, स्टूडेंट अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जैसे हमने यहाँ लिया, ये रेज यहाँ से आई, तो यहाँ से स्टूडेंट क्या हुई, फोकस हुई, तो ये यहाँ से फिर रिफ्लेक्ट हुई यहाँ पे, तो यहाँ पे एक कहीं फोकस होगी, ये फोकस, तो ये फोकस ही स्टूडेंट जो है वो क्या है, यहाँ पे ये कन्वर्ज हो रही हैं, ये सारी रेज जो जा रही हैं पैरेलल में, इन्फिनिटी से है स्टूडेंट आ रही हैं, पैरेलल में जा रही हैं, वो फोकस हो रही है यहाँ पे। तो यही स्टूडेंट्स एफ है, ये देखिए हमारा पोल है और ये हमारा क्या है, सेंटर ऑफ जो हमारा spherical mirror है उसका ये सेंटर है, और ये, ये है आपका अपर्चर। क्या अपर्चर, सेंटर, पोल, फोकस, ये सब बातें आपको समझ में आ गई होंगी। और ये स्टूडेंट concave mirror, और आगे बढ़ते हैं तो ये हमारा कॉन्वेक्स। ये हम मिरर के अंदर तो कोई लाइन ड्रा नहीं कर सकते, ऐसे क्लियर, तो इसीलिए इसको डॉटेड से ड्रा किया गया है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं स्टूडेंट्स, और आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट अगर आपको IMAGE FORMATION करनी है किसी भी ऑब्जेक्ट की, तो कम से कम एक इंटरसेक्शन पॉइंट आपको मिलना चाहिए। The intersection of at least two reflected rays, दो रिफ्लेक्टेड रेज पहले हमारे ऑब्जेक्ट से जाएँ मिरर पे और वहाँ से रिफ्लेक्ट होके कहीं पे भी मिलें, तब हमें इमेज वहाँ पे मिलेगी उस ऑब्जेक्ट की। तो इस बात का बहुत ही ध्यान रखें। तो इसीलिए हम आपको कुछ सर्टेन पॉइंट्स बताते हैं कि हम अगर लाइट डालते हैं मिरर पे तो कैसा बिहेव करती है। पॉइंट्स आपके दिमाग में रहेंगे तो आप समझ पाएंगे कहाँ पे इंटरसेक्शन हुआ और इमेज कहाँ पे बनने वाली है। तो the intersection of at least two reflected rays gives the position of image of the point object. अगर हम इन्फिनिटी से किसी लाइन पैरेलल लाइन यहाँ पे डाल रहे हैं, इन्फिनिटी से आ रही है तो ये पैरेलल ही होगी, इस पे ये फोकस से पास होकर जाती है। अगर लाइट इन्फिनिटी से आई, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आई, तो वो फोकस से होकर निकलती है। और दूसरा पॉइंट आपको मैं बता दूं स्टूडेंट्स, अगर लाइट फोकस से पास होती है तो क्या हो जाती है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाती है। तो अगर आपका फोकस से पास होगी तो पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, अगर आप पैरेलल आएगी प्रिंसिपल एक्सिस से तो फोकस से पास होगी। तो ये दो पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। और अगर स्टूडेंट सेंटर से पास होती है तो सेम उसी पे रिफ्लेक्ट हो जाती है, तो ये तुरंत ही इस पे रिफ्लेक्ट हो जाएगी। और स्टूडेंट अगर ये पोल पे कहीं किसी नॉर्मल एंगल पे आई पे अगर इंसिडेंट होगी तो वो उसी एंगल पे क्या होगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप पॉइंट्स को समझ सकते हैं कि अगर पैरेलल आ रही है इन्फिनिटी से तो फोकस से पास हो रही है, और अगर फोकस से पास करा रहे हैं तो पैरेलल हो जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के, और अगर सेंटर से पास कर रहे हैं तो सेम उसी डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो जा रही है। और अगर किसी नॉर्मल आई एंगल पे, अ, उसे पोल पे इंसिडेंट करा रहे हैं तो वो रिफ्लेक्ट हो जा रही है सेम एंगल बनाते हुए। तो स्टूडेंट्स इस बात का आप ध्यान रखने वाले हैं। तो इससे हम IMAGE FORMATION बहुत ईजिली कर लेंगे। हम दो रेज इस तरीके से डालेंगे और जहाँ पे उनका रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्ट होकर इंटरसेक्ट करेंगी हमारा इमेज वहीं बन जाएगा। रिफ्लेक्टिंग पॉइंट हमें इंटरसेक्शन पॉइंट मिल जाएगा और हम पता कर पाएंगे कि हमारा इमेज कहाँ पे बना। तो स्टूडेंट आई होप आप समझ गए होंगे कि अगर हम इंसिडेंट लाइट को, तो स्टूडेंट अब देखते हैं हमारा पहला केस है जबकि हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है। मान लीजिए हमारा ऑब्जेक्ट बहुत ही दूर है तो उस पर हम देख सकते हैं, लेकिन स्टूडेंट यहाँ ऑप्टिकल के केस में इन्फिनिटी बहुत ही दूर नहीं होता इन द सेंस, क्योंकि आप जानते हैं फोकल लेंथ मान लीजिए सेंटीमीटर में है तो उसके लिए आपका किलोमीटर या 100 मीटर भी ज़्यादा दूर ही हो जाता है। तो इस तरीके से आप इन्फिनिटी को बहुत ही डिस्टेंस ना समझें, और आप बहुत डिस्टेंस भी अगर कंसीडर करेंगे तो ये रूल्स फॉलो होने वाले हैं। इसलिए जो ऑब्जेक्ट थोड़ा दूर काफ़ी होते हैं उनको हम इन्फिनिटी मान लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो इन्फिनिटी पे है। तो हमने क्या किया, आपको बताया कि हम त-, दो इंटरसेक्शन पॉइंट हमें रिफ्लेक्टेड रे चाहिए, या उसका इंटरसेक्शन पॉइंट हमने क्या किया, इससे पैरेलल रे अपने मिरर पे आ रही है मान लीजिए, और एक स्टूडेंट्स यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुई और दूसरा जो रे है देखिए यहाँ पे वो इधर से आ रही है। तो अब ये एक रेज स्टूडेंट रिफ्लेक्ट होके फोकस से पास होगी, आपको पता है पैरेलल है, और ये रेज भी कहाँ से पास होगी, फोकस से। तो स्टूडेंट क्या हुआ, दो इंटरसेक्शन पॉइंट यहाँ पे मिले हमें फोकस पे। तो स्टूडेंट अगर हम इन्फिनिटी पे रख रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट को तो उसका जो इमेज है कहाँ पे बन रहा है, फोकस पे। तो स्टूडेंट आपको ऑब्जेक्ट, और ये क्या बन रहा है स्टूडेंट, पॉइंट साइज बहुत ही छोटा, इतने बड़े ऑब्जेक्ट रखा और आपका इमेज कितना बन रहा है, बहुत ही छोटा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। मैं आपको एक टेबल बना के सब कुछ बता दूंगा आगे अभी कि कहाँ पे रखेंगे, कहाँ बनेगा, कैसा बनेगा। अभी मैं आपको समझा रहा हूँ कि जिससे आप रटे ना और समझ पाएँ कि सच में अगर रख के बनाते हैं तो किस तरीके से बने चीज़ें।
और स्टूडेंट अब हमने क्या किया, थोड़ा रेंज में लाए, उस सेंटर से थोड़ा दूर रखा, थोड़ा सा दूर रखा सेंटर से, तो देखते हैं कहाँ बनता है। ऑब्जेक्ट आया तो हमने क्या किया, पैरेलल। अब इन्फिनिटी पे है तो सिर्फ पैरेलल ही ऑप्शन है हमारे पास, लेकिन आप पास आ गया तो हम देखते हैं कि पैरेलल रे आई यहाँ पे, तो ये फोकस से पास हो गई। तो हमने क्या किया कि रे को सेंटर से पास कराया, तो ये क्या होगी स्टूडेंट, सेम सेंटर क्या हुआ था, हमने पॉइंट देखा था, सेंटर से अगर पास कराएंगे तो ये उसी रास्ते रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो स्टूडेंट जो हमारा देखिए इंटरसेक्शन पॉइंट है यहाँ पे मिल, अब देख रहे हैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या हो जा रहा है, पहले तो उल्टा हो जा रहा है, जस्ट इन्वर्ट हो जा रहा है और छोटा है, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट इन्वर्टेड हो गया और ये स्मॉल हो गया, स्मॉल साइज। आप समझ सकते हैं कि कैसे ये छोटा हुआ है। इंटरसेक्शन पॉइंट हमें यहाँ मिला और इससे यही जो लेंथ है वो क्या है, इमेज की साइज है और ये हमारे ऑब्जेक्ट की साइज है। स्टूडेंट ये हमारे ऑब्जेक्ट की साइज है और ये हमारे इमेज की साइज है। और स्टूडेंट जो पोल से डिस्टेंस है, ये आप ये डिस्टेंस पोल से मेजर करते हैं स्टूडेंट, जो भी मैं बात कर रहा हूँ पोल से, तो देखिए यहाँ पे मैंने ये डिस्टेंस क्या हो जाएगी, ये पोल से इसकी डिस्टेंस हो जाएगी। आगे आप देखेंगे इसे यू कहते हैं, जो डिस्टेंस पोल से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को यू कहते हैं और जो इमेज की डिस्टेंस होती है उसे वी कहते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में जब मैं numerical कराऊंगा तो इसमें आपको का-, काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, ये बी और ये यू, और जो फोकल लेंथ होती है इसको स्टूडेंट आपको बता ही दिया है मैंने कि स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें रिलेशन देखेंगे और फिर क्वेश्चंस करेंगे आगे के लेक्चर्स में। लेकिन अभी आप image formation को देखिए। फिर अब देखिए, अब हम पहले इन्फिनिटी पे थे, इसके बाद हम कहाँ आ गए, सेंटर से थोड़ा पास आ गए, और उसके बाद हम सेंटर पे आ गए। तो हम क्या है, इन्फिनिटी से धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं मिरर की तरफ अपने, तो देख रहे हैं कहाँ कहाँ पे हमारी इमेज बन रही है। तो अब देखिए सेंटर पे आ गए, हमने पैरेलल रेज डाली और फोकस से भी रेज पास हो रही है। तो हमने देखा पैरेलल जो रेज है फोकस से ही पास होंगी और जो रेज फोकस से पास होंगी वो भी क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। तो हमने देखा जो इंटरसेक्शन पॉइंट हमारा कहाँ गया, एक रेज ये पैरेलल जो कि फोकस से पास हुई, एक रेज फोकस से जो पैरेलल हो गई। तो पहली रेज इस पे पड़ी वो फोकस से पास कर गई, दूसरी रेज जो फोकस से पास हुई वो पैरेलल हो गई। दो रिफ्लेक्टेड रे का इंटरसेक्शन पॉइंट हो कहाँ मिला स्टूडेंट्स, इस पॉइंट पे। तो स्टूडेंट ये क्या हो जाएगा, इमेज की साइज। तो सेम देखिए अगर हम सेंटर पे रख रहे हैं तो क्या है, इमेज की साइज सेम सी पे ही बन रही है और सेम बन रही है, बस इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड हो जा रही है। तो स्टूडेंट इस पे साइज सेम है, दोनों लेंथ बराबर है और इन्वर्टेड हो जा रही है। और स्टूडेंट अगर हम ऑब्जेक्ट को सेंटर से आगे ले जाते हैं तो स्टूडेंट हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, अब इससे हमने क्या किया, पैरेलल रेज इस पे डाली तो ये फोकस से क्या हुआ, पास हुआ। तो ये स्टूडेंट्स फोकस, फोकस से पास हो गया, ये फोकस से पास हो गया। और एक हमारा सी का है, अगर सी से पास करेगा तो सी पे ही जाने वाला है। स्टूडेंट जो इंटरसेक्शन पॉइंट हमें कहाँ मिलने वाला है, यहाँ पे। तो स्टूडेंट हमने ऑब्जेक्ट को छोटा लिया था, ऑब्जेक्ट क्या हो गया, बड़ा इमेज बना इसका। तो आप देख सकते हैं, और इन्वर्टेड हो गया कि और बन कहाँ रहा है, सी से दूर। पहले क्या बन रहा था, इसके अंदर ही बन रहा था, अब कहाँ जा रहा है, जैसे जैसे हम इसको अंदर ला रहे हैं इमेज हमारी कहाँ जा रही है, बाहर जा रही है। इस तरीके से आप थोड़ा सा याद भी रख सकते हैं, मैं इसको याद रखने के लिए पॉइंट बता रहा हूँ। जैसे जैसे हम ऑब्जेक्ट को पास ला रहे हैं इमेज लेफ्ट डायरेक्शन में शिफ्ट होती जा रही है, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट राइट में जा रहा है इमेज लेफ्ट में जा रही है। और हम अभी आगे देखते अब स्टूडेंट देखते हैं अगर हम अपने ऑब्जेक्ट को फोकस पे ही रख दें तो क्या होने वाला है। तो स्टूडेंट पहले तो ये पैरेलल जो है वो फोकस से पास होगा और सी वाला सी से पास होगा। तो देख रहे हैं कि ये कहीं मिल नहीं रहे हैं, तो इसका मतलब है ये बहुत ही इन्फाइनाइट पे जाके मिलेंगे। तो इमेज जो है इन्फिनिटी पे बनने वाली है। तो इस केस में क्या होगा स्टूडेंट, आपकी इमेज इन्फिनिटी पे बनने वाली है और इन्वर्टेड रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, अगर हम अपने ऑब्जेक्ट को फोकस से भी आगे ले जाएं, फोकस और पोल के बीच में रख दें तो क्या होने वाला है। तो इसमें हमारी इमेज दूसरी साइड चली जा रही है, हमारी इमेज मिरर की दूसरी साइड बनेगी और, और जो हमारी इमेज है वो हमारे ऑब्जेक्ट से बड़ी होगी। तो ये पोल पे हमने इंसिडेंट कराया तो ये एंगल पे रिफ्लेक्ट हो गई और सी का जो रेंज है वही है। तो हमने इसको बैक करके मिलाया तो हमारी ये जो रेज है यहाँ मिल रही है। तो जहाँ पे भी रिफ्लेक्टेड रेज मिलेंगी वहाँ क्या हो जाएगा स्टूडेंट, Image formation. इन्वर्टेड नहीं हुआ हमारा इमेज और वो सीधा है। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप समझ सकते हैं इसे कि ये Image formation concave mirror के केस में कैसी होती है। और स्टूडेंट मैं आपको बता दूं कि concave mirror के केस में जो फोकस है, देखिए स्टूडेंट ये निगेटिव साइड है तो एफ निगेटिव होता है इस केस में। पोल से जो भी साइड पॉजिटिव हम मेजर करते हैं उसे पॉजिटिव साइन, और जो भी साइड नेगेटिव जाते हैं तो उसे नेगेटिव साइन देते हैं। तो स्टूडेंट आई होप आपको Image formation concave mirror की समझ में आई होगी कि हम कैसे कैसे ऑब्जेक्ट को पहले इन्फिनिटी पे रखा, फिर हमने सेंटर के पास रखा, फिर हमने सेंटर पे रखा, फिर हमने सेंटर और फोकस के बीच रखा, फिर हमने फोकस पे रखा और फिर फोकस से भी आगे फोकस और पोल के बीच रखा। तो हमने देखा कि इमेज कहाँ कहाँ बनी। लेकिन मैं आपको एक समरी देने वाला हूँ टेबल में, इसका बहुत ही ध्यान रखें, इसको मेमोराइज कर लें। इससे आपको जहाँ पे टेंथ लेवल के कंपटीशन में साइंस आती है, जैसे ग्रुप डी या कहीं भी बहुत सारी जगहों पे आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। और अगर आप फर्दर साइंस हिस्ट्री में रहने वाले हैं या किसी भी एग्जाम में बैठने वाले तो आपको ये, ये बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो स्टूडेंट पहले हमने देखा था कि ये है position of object, position of image कहाँ होगी और साइज इमेज का कैसा होगा और नेचर कैसा होगा इमेज का, वो रियल होगा या वर्चुअल होगा। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं। अगर उसी साइड बनेगा तो रियल होगा, अगर दूसरी साइड बनेगा तो वर्चुअल होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो आपको रटना नहीं पड़ेगा अगर आप इस मेरे एक्सप्लेनेशन को ध्यान से देखें। तो स्टूडेंट देखते हैं, हमारा ऑब्जेक्ट पहले इन्फिनिटी पे था स्टूडेंट्स, हमने देखा ऑब्जेक्ट जो हमने लिया वो इन्फिनिटी पे था, तो हमारा इमेज जो है फोकस पे बना। और वो क्या था स्टूडेंट, बहुत ही पॉइंटेड था, बहुत ही छोटा। हमने बड़ा ऑब्जेक्ट लिया था इन्फिनिटी, बहुत ही छोटा बना उसका इमेज, और रियल था उसी साइड बना जिस साइड पर था, और इन्वर्टेड था, तो माने अपर साइड को पॉजिटिव और इसको निगेटिव बने, तो इधर इन्वर्टेड हो गया, और पॉइंट साइज था, इन्वर्टेड था। तो ये बात आपको समझ में आई होगी स्टूडेंट। सी के पास लाए तो देखते हैं क्या होता है स्टूडेंट। बिट तो इमेज हमारा जो बना वो यहाँ पे बना, बिटवीन एफ और सी यहाँ पे बना इमेज। और इमेज कैसा था स्टूडेंट्स, मतलब घटा छोटा था, और रियल और, और इन्वर्टेड था, सेम रियल इन्वर्टेड जैसे वो था, क्योंकि ये भी इमेज इस साइड बना। फिर स्टूडेंट हमने क्या किया कि उसको सी पे ले गए, सीधा सी पे ला दी, रख, रख दिया। तो सी पे क्या हुआ स्टूडेंट्स, जो इमेज था वो सी पे ही बन गया और सेम साइज का बना, लेकिन इन्वर्टेड था। तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या हुआ, साइज क्या था, सेम साइज, और सी पे ही बना सेम साइज, और इन्वर्टर था, ये रियल भी था और इन्वर्टेड था, तो ये नेचर तो ही रहा रियल और इन्वर्टेड। और स्टूडेंट जैसे ही हमने इसको सी और एफ के बीच में, सी और एफ के बीच लाया, ऑब्जेक्ट को सी और एफ के बीच लाया, हमने क्या किया स्टूडेंट, ऑब्जेक्ट को सी और एफ के बीच लाया।
तो हमने क्या देखा कि ये बियॉन्ड सी बना, सी के पीछे चला गया, ये इमेज जो है सी के पीछे चली गई। तो जैसे सी हम इधर बढ़ रहे हैं, इमेज हमारा इधर बढ़ रहा है इन्वर्टेड फॉर्म में ये अभी तक, तो हमने देखा कि ये सी के पीछे बन रहा है। और ये क्या हो गया स्टूडेंट, इमेज जो है बड़ी हो रही है, इनलार्ज, इनलार्ज इमेज बना, और सेम साइज में बना तो रियल तो होगा, बट इन्वर्टेड डिसाइड होगा। अगर ये इसी साइड बना तो इन्वर्टेड, अगर सेम साइड रहा तो इन्वर्टेड नहीं होगा वो, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं। और स्टूडेंट अब हमने क्या किया, इसे सी एफ के बीच रखा था, आप क्या किया स्टूडेंट, फोकस पे ही रख दिया। तो हमने देखा इमेज कहाँ बनी, इन्फिनिटी पे। अब इन्फिनिटी पे बन रही है, हाई इनलार्ज, बहुत बड़ा इमेज बनेगा, लेकिन हाई इनलार्ज, लेकिन इन्फिनिटी पे बनेगा। और इसका नेचर कैसा होगा, उसी साइड बन रहा है तो रियल, और नेगेटिव वाई एक्सिस बन रहा है तो इन्वर्टेड हम कहेंगे उसे, तो रियल एंड इन्वर्टेड ये भी रहने वाला, जो डिफरेंट है केस हम देखते हैं। जैसे ही हम इसे फोकस से आगे ले जाएंगे, फोकस और पोल के बीच ले जाएंगे स्टूडेंट, ऐसे इसका इमेज रियल नहीं रह जाएगा, वर्चुअल हो जाएगा और इरेक्ट होगा स्टूडेंट, सीधा इरेक्ट रहने वाला है और इनलार्ज हो जाएगा। जैसे ही पी और एफ के बीच लाएंगे तो ये बिहाइंड द मिरर बनने वाला है स्टूडेंट, इसीलिए हमने क्या बोला, जैसे ही दूसरी साइड में बनेगा वैसे हमारा क्या होगा, वर्चुअल हो जाएगा इमेज। तो वर्चुअल इमेज हमारा दूसरी साइड में बनेगा और इनलार्ज होगा और इरेक्ट सीधा दूसरी बात। तो ये इमेज जो होगा स्टूडेंट, इस पॉइंट का बहुत ही ध्यान रखें, क्योंकि ये एक डिफरेंट पॉइंट है। हमारे जो ये पॉइंट है नियर अबाउट सेम है, बस हम पोजीशन चेंज कर रहे हैं, साइज धीरे धीरे बढ़ रही है और पोजीशन जो है वो धीरे धीरे अपने फोकस से दूर होती जा रही है, फोकस से स्टार्ट होकर और इन्फिनिटी तक जा रही है, और फिर हम दूसरी साइड में हमारा इमेज बन रहा है concave, concave mirror से। तो behind the mirror in large size और वर्चुअल एंड इरेक्ट। स्टूडेंट और एक इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं कि हमारा concave mirror है वो यूज कहाँ कहाँ होता है। Student concave mirror are commonly use in torch, search light, torches में यूज होता है, सर्च लाइट में होता है, व्हीकल में, हेडलाइट्स में यूज हो जाता है ये। और स्टूडेंट इसलिए व्हीकल के हेडलाइट्स में इसे यूज करते हैं, हेडलाइट्स में जैसे कि पैरेलल लाइट्स हमें मिलेंगे तो हम बहुत अच्छे से विजिबिलिटी हमारी सही रहेगी। और सेविंग मिरर में student, saving mirror to see larger image, larger image इससे हम देख सकते हैं। आपने देखा कि जैसे ही हम ऑब्जेक्ट को पास ले जा रहे हैं उसी की इमेज क्या हो जा रही है, लार्ज होती जा रही है। और इसके लिए डेंट, इसीलिए स्टूडेंट डेंटिस्ट भी इसका यूज करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि उसको काफ़ी हमारा जो टिथ है उसको देखने के लिए वहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुई है उसको देखने के लिए डेंटिस्ट भी इसी का यूज करते हैं, क्योंकि हम इमेज को इनलार्ज करके देख सकते हैं concave mirror से। और student concentrated sunlight to produce heat in solar furnaces. Student एक बात आप समझ रहे होंगे कि कभी-कभी आपने देखा होगा आप बचपन में इस, या अभी भी टेंथ, आप तो अगर टेंथ में तो आप ये कर भी सकते हैं, concave mirror ले लीजिए और इससे सनलाइट को, लेकिन स्टूडेंट मैं एक, एक बात आपको बता दूंगा, आंख से आप सनलाइट को अपना देखें और उसकी फोकस जो आ रही है उसको भी डायरेक्ट आई पे ना आने दें, इससे हार्मफुल हो सकता है, ये चीज़ हार्मफुल है। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि कभी-कभी देखते हैं बच्चे, अ, मिरर से लाइट को आंखों पे मारते हैं, तो अगर स्टूडेंट आप सनलाइट्स को इन्फिनिटी से सनलाइट को आ रही है और उसको उसके फोकस, जो इसका फोकस होगा वहाँ पे क्या हो जाएगी, अगर मिरर को लगाएंगे तो उसके फोकस पे वो सेंटर्ड हो जाएगी, उसका इमेज जो है जो सन का इमेज है वो कहाँ बनने लगेगा स्टूडेंट, उसके फोकस पे। और वहाँ पे कोई अगर कागज़ आप ले लेते हैं, कोई पीस ऑफ पेपर वहाँ रखते हैं, तो आप देखेंगे थोड़ी देर अगर उसे कंसनट्रेटेड रखेंगे तो वो डैमेज होना शुरू हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये है कि आप इन्फिनिटी पर रखी चीज़ों को फोकस कर सकते हो। तो इस तरीके से स्टूडेंट इसी का यूज करके जो कंसनट्रेटेड सनलाइट है उसको produce heat in solar furnace, solar furnace में यूज करते हैं स्टूडेंट, इसी का यूज करके, इस पॉइंट का यूज करके। तो आपको यूजेस समझ में आए होंगे कि हम concave mirror को कैसे यूज कर सकते हैं, कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं। तो स्टूडेंट इस बात का ध्यान रखें, इससे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो इसलिए मैंने हर पॉइंट्स को लिख दिया है, ये मेरे लिए थोड़ा चैलेंजिंग है कि मैं हर पॉइंट्स को लिखूँ। एक्चुअली मैं चाहता तो स्टूडेंट सीधे आपको चीज़ें बता सकता था, मैंने इसलिए नोट डाउन किया है कि आप भी मेरे साथ अच्छे से इन चीज़ों को नोट कर सकें, जिससे आप अपने एग्जाम में बहुत ही बेहतर कर पाएँ। लेकिन मैं स्टूडेंट एक सजेशन और दूंगा, आप नोट्स को और बुक से भी अच्छे से बनाएं, क्योंकि मुझे जितना कॉन्सेप्ट यहाँ पे को-, कोशिश हो सकेगा, जिससे आप पढ़ने बैठे चीज़ों को तो आपके दिमाग में सब कुछ समझ आया हो कि कौन से पॉइंट्स क्या बता रहा है, पोल क्या है, सब कुछ जो भी उस बुक्स में हो वो पॉइंट, सारे पॉइंट्स आपको समझ में आए, जिससे आप साइंस की जो स्टोरी उसके पीछे है, साइंस आपको पता हो, जिससे कि आप बहुत अच्छे से चीज़ों को कनेक्ट कर पाएँ और numerical भी आप बहुत अच्छे से लगा पाएँ। numerical को कैसे भी फ्रेम किया जाए तो आप समझ पाएँ कि ये वैल्यूज़ क्यों दी गई हैं या किस चीज़ की आपको जरूरत है उस numerical को लगाने में, कौन सा फार्मूला लगने वाला है। तो इस सब में बहुत हेल्प मिलने वाली है स्टूडेंट्स। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं जो concave mirror हमने खत्म किया, अब हमें convex mirror के बारे में देखना है कि उसकी image formation कैसी है और उसका यूज क्या है। उसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में अपने न्यूमेरिकल्स को देखेंगे। तो स्टूडेंट आते हैं image formation of convex mirror. तो पहले तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट ये convex mirror है और आप देख सकते हैं इसका जो फोकस है स्टूडेंट्स वो है पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो एफ इसका पॉजिटिव होता है। मैं यहीं पे बता दे रहा हूँ, बहुत बार आप क्वेश्चन देखेंगे कंपटीशन एग्जाम में भी आपको ये क्वेश्चन मिलता रहता है। तो convex mirror का जो फोकस है वो पॉजिटिव होता है, concave mirror का जो फोकल लेंथ है या फोकस है वो नेगेटिव होता है स्टूडेंट्स। तो ये है अपना फोकस है और ये अपना सेंटर है, सेंटर ऑफ कर्वेचर जो है। तो स्टूडेंट ये रहा हमारा ऑब्जेक्ट, इन्फिनिटी पे मान लीजिए पैरेलल से हमने डाला तो कंसंट्रेट कहाँ हुई, फोकस पे। तो यहाँ पे स्टूडेंट भी इन्फिनिटी पे जो चीज़ें हैं वो फोकस पे कंसंट्रेटेड हो जा रही हैं, बट दूसरी साइड में हो रही हैं। आप देख सकते हैं हम ऑब्जेक्ट को दूसरी साइड रख रहे हैं, हमारा इमेज दूसरी साइड बन रहा है। तो स्टूडेंट आप ये समझ सकते हैं कि इमेज वर्चुअल तो बनने ही वाला है और साइड में काफ़ी छोटा बना है। जब हमने इन्फिनिटी पे रखा तो क्या हुआ कि ये इमेज छोटा बना और फोकस पे, एट फोकस, तो इन्फिनिटी पे रखे तो एट फोकस पे बना, बिहाइंड द मिरर बना, दूसरी साइड हमने बताया जैसा कि, और हाईली बहुत ही पॉइंट साइज बना, बहुत ही छोटा, और वर्चुअल वो क्या है, वर्चुअल एंड इरेक्ट, इस बात का भी ध्यान रखें। और दूसरा केस है स्टूडेंट, अगर हम इमेज को इन्फिनिटी और पोल के बीच में कहीं भी रखें तो उसका जो, जो इमेज है उसमें पी और एफ के बीच, पी और एफ के बीच ये पोल रहा और एफ रहा, इसके बीच बिहाइंड द मिरर, देखिए स्टूडेंट दूसरी साइड बना, ऑब्जेक्ट हमारा इस साइड है, इमेज हमारा दूसरी साइड बन रहा है, और देख रहे हैं ऑब्जेक्ट बड़ा है और इमेज छोटा बन रहा है, तो इसलिए डिमिनिश्ड हो रहा है स्टूडेंट, छोटा बन रहा है इमेज। और वर्चुअल और इरेक्ट ये भी है स्टूडेंट, पहले तो दूसरी साइड बना तो वर्चुअल इसलिए हो गया, और सीधा है तो देख लीजिए स्टूडेंट इरेक्ट हो गया, तो इसलिए स्टूडेंट्स ये वर्चुअल और इरेक्ट हो जाएगा। अब इस देख लेते हैं स्टूडेंट्स इसका यूज क्या है। इसमें दो ही केसेस थे स्टूडेंट्स, लेकिन इसका ध्यान रखें कि convex mirror में दो ही केसेस हैं, वो दोनों कौन से हैं, और वर्चुअल और इरेक्ट होता है दोनों केस में, इस बात का बहुत ही ध्यान रखें।
और हमारा concave mirror के केस में लास्ट पॉइंट पे जब हम ऑब्जेक्ट को अपने फोकस और पोल के बीच रखते हैं तब जाके हमारा वर्चुअल बनता है इमेज। तो इस बात का बहुत ही ध्यान। तो यूजेज ऑफ convex mirror हम देखने वाले हैं students. This mirror are fitted on the side of the vehicles. ये साइड मिरर है स्टूडेंट, जो हमारे गाड़ियों में आप देखते होंगे, जो मेन तो हेडलाइट्स में जो यूज हुआ concave mirror था, लेकिन जो साइड में हम रखते हैं स्टूडेंट, जिसमें हम ट्रैफिक को देखते हैं पीछे की, उसमें हम क्या यूज करते हैं स्टूडेंट, convex mirror. उसमें हम यूज करते हैं स्टूडेंट्स convex mirror. और enabling the driver to see, ये क्या करता है कि ड्राइवर ट्रैफिक को, जो पीछे में ट्रैफिक है उसको बहुत अच्छे से देख पाता है और हमारी सेफ ड्राइविंग करता है। तो सबसे अच्छा स्टूडेंट यही है कि ये बहुत, ये छोटा सा मिरर बहुत सारे एरिया को कवर करता है। आप इस पॉइंट्स को जान लें। सबसे अच्छी बात यह है कि बार बार उसकी फोकसिंग में चेंजिंग नहीं है। अगर पोल और इन्फिनिटी के बीच ऑब्जेक्ट कहीं और भी होगा तो उसके फोकस, उसके रेंज में ही आने वाला है। उसके फोकस हमने देखा, उसके फोकस और पोल के बीच में ही दूसरी साइड में बनने वाला है। आपने देखा ये पोल रहा और ये फोकस रहा, तो इसके बीच में ही इसका image formation होने वाला है। बेस्ट यूज जो है, जो व्हीकल्स हैं उसमें फिट किया जाता है उसमें मिरर। तो स्टूडेंट्स आपके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है और अगर आप इस बार बोर्ड एग्जाम्स देने वाले हैं तो आप ACHIEVERS_TUBE पे बने रहें। साइंस और साइंस में खासकर PHYSICS और केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स बहुत ही अच्छे से पढ़ाने वाला हूं मैं, आपको बहुत मजा आने वाला है और आप बहुत कूल माइंड से धीरे धीरे अपने सिलेबस को बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। और जबकि आपका बोर्ड एग्जाम्स, देखिए अभी तो कोविड नाइन्टीन का प्रॉब्लम है तो सब कुछ, कुछ भी फिक्स नहीं है, लेकिन मैं ये कहूँगा स्टूडेंट सिलेबस कम होने पे ध्यान ना दें, अपनी पढ़ाई को पूरी तरह करें, क्योंकि जैसे कोविड नाइन्टीन दूर होगा आपको चीज़ें, आपको कंपटीशन फिर से वही पे आने वाला है। तो हो सके जितना पढ़ पाएँ अच्छे से अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर रखें और जो आप अपने विजन को देखते रहें, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ में हो सकता है जैसे ये कोविड नाइन्टीन खत्म हो आपके लिए सिलेबस फुल हो वहाँ पे आ जाए, तो इसलिए आप अपनी जो चीज़ें हैं उसको कंप्लीट रखें, क्योंकि आगे भी आपको कॉम्पिटिशन्स देने हैं। तो अगर आप अभी से कॉन्सेप्ट विथ क्वेश्चंस चीज़ों को समझते हैं तो स्टूडेंट मेरा यही कोशिश है कि मैं आपको कॉन्सेप्ट पहले समझाऊं, थ्योरी बहुत अच्छे से समझा लूँ, उसके बाद आपको numerical बताऊँ बहुत अच्छे तरीके से, जिससे आप कॉन्सेप्ट को भी बहुत अच्छे से समझे रहे हैं और numerical पार्ट आपका बहुत अच्छा है। यही टेक्निक है स्टूडेंट PHYSICS में स्कोर करने का। तो स्टूडेंट्स बने रहें हमारे साथ और अपनी पढ़ाई करते रहें। तो मेरा ये पहला लेक्चर था PHYSICS पे, आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। तो हमने स्टूडेंट्स क्या क्या पढ़ा मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। हमने देखा कि हमारे पास दो टाइप के मिरर हैं, concave mirror और convex mirror. फिर हमने देखा concave mirror से image formation कैसे होती है, और हमने mirrors में स्टूडेंट्स पोल क्या होता है, फोकल लेंथ क्या होती है, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, अपर्चर क्या होता है, इन सब चीज़ों के बारे में भी बहुत अच्छे से जाना। अगर हमारी रेज इन्फिनिटी से आ रही है तो क्या होगा, अगर हम सी से पास करा रहे हैं तो क्या होगा, अगर हम फोकस से पास करा रहे हैं तो क्या होने वाला है रेज का। तो हमने इमेज डायग्राम को बनाते हुए सीखा स्टूडेंट्स, हमने सिर्फ पढ़ा नहीं, हमने ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं तो हमने उसके हिसाब से ये भी सीख लिया कि डायग्राम कहाँ पे उसका इमेज बनने वाला है, हम खुद समझ सकते हैं। और फिर हमने आपको एक टेबल बताया जिसमें आप सब कुछ आपको अच्छे से फ्रेम किया हुआ था कि कौन सी चीज़ों को कहाँ रखेंगे तो इमेज कहाँ पे बनने वाली है और किस तरीके की बनने वाली है। हमने देखा यूजेज ऑफ concave mirror. फिर स्टूडेंट्स हमने देखा कि convex mirror जो है में image formation कैसे होती है, उस यूज क्या है। जो स्टूडेंट इस लॉकडाउन पीरियड में वेट कर रहे हैं सोर्सेज का कि वो कहाँ से पढ़ें, तो उनके लिए स्टूडेंट ये वीडियो बहुत हेल्पफुल हो सकती है।
मैंने देखा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रॉब्लम में हैं, उन्हें अच्छी गाइडेंस नहीं मिल पा रही है या वो साइंस को अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं, तो इसलिए स्टूडेंट्स मैंने ये कोर्स शुरू किया है आपके लिए। अगर आप लोग साथ देते हैं तो मैं आपको सारे चैप्टर्स बहुत ही अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जैसे ही मैं आपको वीडियो यहाँ पे डालता हूँ आपको तुरंत मिले और आप उसे समझ पाएँ और अपने नोट्स अच्छे से प्रिपेयर कर पाएँ और कॉन्सेप्ट को बार बार रिवाइज करते रहें। और स्टूडेंट्स इसे शेयर करें जिससे ये वीडियो उस हर स्टूडेंट्स के पास पहुंच जाए जिनको इसकी नीड है, तो उनको हेडेक थोड़ी कम होगी और उनकी पढ़ाई चलती रहेगी तो उन्हें अच्छा लगेगा। तो स्टूडेंट मैं यहाँ पे आपके लिए मेहनत करने वाला हूँ, आप भी इससे जुड़ते रहें। तो student like subscribe and share my channel. तो स्टूडेंट मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, अपना ध्यान रखें। तो स्टूडेंट मैं आपके रिस्पांस का वेट करूँगा। तो student like subscribe and share my channel. Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। आगे फिर मिलते हैं स्टूडेंट्स कॉन्वेक्स और concave mirror के numerical के साथ।